Hello student, welcome to Ashwani GS classes. मैं दीपिका द्विवेदी। आज Geography का क्वेश्चन मैं थर्टी तक आप लोगों को बताई थी, यानी कि तीस क्वेश्चंस मैं आप लोगों को बताई थी। तो उससे आगे के क्वेश्चन को आज हम डिस्कस करेंगे। Geography के नेक्स्ट पार्ट समझ लीजिए। सारे सब्जेक्ट्स जीएस के जितने भी पार्ट्स होते हैं, सारे सब्जेक्ट्स का मैं डेढ़ डेढ़ सौ क्वेश्चन का सेट्स मैं आपको देना चाहूँगी, जिसमें से हिस्ट्री और पॉलिटी, Geography होंगे, ठीक है। तो चलिए अपना क्लास का दूसरा अपना पार्ट स्टार्ट करते हैं Geography का, और अपने क्वेश्चंस को करते हैं। हमारे जो क्वेश्चन होंगे UP B Ed, B H U B Ed, sorry UP B Ed का तो एग्ज़ाम हो चुका है, B H U B Ed, B A और एल एल बी को बिल्कुल टारगेट करते हुए क्वेश्चन होंगे, उसी के अकॉर्डिंग हमसे प्रश्न पूछे जाएंगे। तो चलिए हम क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, तंबाकू की खेती किस देश में सर्वाधिक सबसे अधिक की जाती है? तंबाकू की खेती सबसे अधिक किस देश में की जाती है? तो आपको ये बताना है पहले कि तंबाकू भारत में कहाँ से आया, मैं आपको बता दूं तो ये पुर्तगालियों के द्वारा लाया गया भारत में तंबाकू, और इसका उत्पादन सर्वाधिक कहाँ होता है भारत में अगर पूछा जाए तो भारत के आंध्र प्रदेश में तंबाकू का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है। विश्व स्तर पर अगर पूछा जाए तो तंबाकू का सर्वाधिक उत्पादन होता है यूएसए में, यानी कि ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलेंगे हम सेकंड क्वेश्चन की ओर। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, दक्षिण अफ्रीका सर्वाधिक उत्पादन करता है चांदी का, टीक लकड़ी का, स्वर्ण का, शीशा का। तो देखिए आपको पता होगा दक्षिण अफ्रीका किसमें फेमस है, तो स्वर्ण के उत्पादन में दक्षिण अफ्रीका फेमस है। जोहान्सबर्ग इसके जो शहर है वहाँ स्वर्ण का उत्पादन सर्वाधिक होता है। कालीन उत्पादन यानी कि कारपेट मैन्युफैक्चरिंग में भारत किस देश से, से दूसरे नंबर पर है? बांग्लादेश, अफगानिस्तान, मलाया या ईरान? यानी कि दूसरे देश के लिए भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पॉइंट नोट करिएगा, बस हम पहले वाला याद रखते हैं लेकिन हमें दूसरे वाला को भी ध्यान देना है। जैसे यहाँ क्वेश्चन पूछ लिया, कालीन उत्पादन में सेकंड भारत किसके किसके बाद है, ऐसा पूछने का इसका क्वेश्चन का ये नेचर है। थर्टी थ्री नंबर जो क्वेश्चन है उसका ऑप्शन हो जाएगा डी, यानी कि फर्स्ट नंबर में कौन है, ईरान है, और सेकंड नंबर में भारत है। तो देखिए थोड़ा ये घुमा कर क्वेश्चन पूछा गया था, क्वेश्चन के नेचर को समझना है, उसके बाद आंसर देना है, नहीं तो गलत भी हो सकता है। और जान रहे हैं ना B H U B Ed में गलत क्वेश्चन के लिए एक नंबर किया गया है मार्किंग, एक नंबर कटेगा आपको गलत नंबर के लिए। देखिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, भारत गन्ना उत्पादन प्रथम है, परंतु चीनी के निर्यात निर्यात में कौन सा देश प्रथम है?
गन्ना उत्पादन में भारत प्रथम है। चीनी का कटोरा क्यूबा को कहा जाता है और चीनी का उत्पादन में गन्ना भारत प्रथम है, लेकिन चीनी का उत्पादन सर्वाधिक कहाँ होता है? यूएसए में, चाइना में, क्यूबा में या फ्रांस में? थर्टी फोर नंबर जो क्वेश्चन है उसका आंसर हो जाएगा चाइना में। बच्चों चाइना बहुत से फलों का, सब्जियों का, ठीक है, अनाजों का उत्पादन में चाइना प्रथम पर है। पैंतीस क्वेश्चन है, तांबे का उत्पादन सबसे अधिक कौन सा देश करता है? चीन, रूस, यूके, यूएसए। तांबे का उत्पादन सर्वाधिक कौन सा देश करता है? तो यहाँ ऑप्शन डी बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी कि यूएसए जो है तांबे का उत्पादन सर्वाधिक करता है। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, नील के डेल्टा की सर्वाधिक फसल कौन सी है? गन्ना, मक्का, कपास, बाजरा। देखिए नील के डेल्टा कह रहा है, मतलब नील नदी जो है, नील नदी से बनने वाले डेल्टा में किस प्रकार के फसलें सर्वाधिक होती हैं, पूछा जा, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा, नील के डेल्टा में कपास की खेती सर्वाधिक की जाती है। तो सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, माइका या अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में होता है? माइका या अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में होता है? तो भारत में होता है, और राज्य में पूछा जाए तो झारखंड में। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, विश्व में पारे या मरकरी का उत्पादन सर्वाधिक किस देश में होता है? मैक्सिको, कनाडा, इटली या जर्मनी। तो पारे का उत्पादन बच्चों, पारा का उत्पादन सर्वाधिक किस देश में होता है? तो कनाडा में होता है। पारा मरकरी जो बच्चे केमिस्ट्री पढ़ रहे होंगे, पढ़े होंगे, साइंस जिनका रहा होगा वो जान रहे होंगे, और अगर नहीं जान रहे हैं तो आप ज़रूर देखे होंगे, लिक्विड फॉर्म में होता है पारा, ठीक है। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, नर्मदा नदी का उद्गम स्थल है मुल्ताई, अमरकंटक, मऊ, देवास। तो नर्मदा नदी का उद्गम स्थल बच्चों अमरकंटक की पठार माना जाता है। अमरकंटक से निकलती है निकलती है नर्मदा नदी। और नर्मदा नदी नदी से मैं रिलेटेड कुछ चीज़ें आपको बता दूं तो नर्मदा नदी के किनारे ही statue of liver statue of unity बना हुआ, सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा बनी हुई है। यमुना नदी पर ही क्या बना है? यमुना नदी को life line of MP and Gujarat बोला जाता है। नर्मदा नदी पर ही बना है गुजरात का सरदार सरोवर बांध, ठीक है। और नर्मदा नदी से ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स थे जो मैंने आपको बताया। चलिए फोर्टी नंबर क्वेश्चन में, बाकू किस रूप में प्रसिद्ध है? जॉर्जिया की राजधानी, तेल का केंद्र, विश्व के मोतियों का बाजार, खनन उद्योग। तो बाकू इज रिलेटेड, बाकू किस रूप में प्रसिद्ध है? तो चालीस का आंसर बी हो जाएगा, तेल के केंद्रों के रूप में बाकू प्रसिद्ध है। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, हम फटाफट अपने क्वेश्चन की ओर चलेंगे, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। बहराइन के बारे में कौन सा कथन असत्य है? फारस की खाड़ी में स्वतंत्र राष्ट्र है, तेल समृद्ध है, मोती का उद्योग यहाँ पे अच्छा कारोबार है, इराक का बंदरगाह है। तो इकतालीस का ऑप्शन डी हो जाएगा।
बराक जब देखिए बच्चों फारस की खाड़ी में स्वतंत्र राष्ट्र है तो ये इराक का बंदरगाह कैसे हो सकता है? तो असत्य कथन कौन है? ऑप्शन डी है। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, कौन सा देश मुद्रा राजधानी समुच्चय गलत है? कौन सा देश का मुद्रा राजधानी समुच्चय गलत है? मतलब कॉम्बिनेशन जो लिखा हुआ है ना, Iran, rial, Tehran, Bulgaria, lev, Sofia, Korea won, Sion, Seoul और मंगोलिया किम उलान। तो देखिए ऑप्शन डी बिल्कुल गलत है बच्चों, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हमारा आंसर हो जाएगा। फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, पाम तेल की नदी किस नदी को कहा जाता है? पाम तेल की नदी किस नदी को कहा जाता है? तो देखिए नाइपर नदी को बच्चों, नाइपर नदी को पाम तेल की नदी कहा जाता है। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, किम्बरले निम्न से किस वस्तुओं के साथ संबंधित है? हीरा, चांदी, इत्र या धन्य? तो फोर्टी फोर का आंसर क्या हो जाएगा? हीरा। किम्बरले, किम्बरले जो है हीरा से रिलेट करता है। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, पृथ्वी की भूमध्य रेखीय त्रिज्या लगभग है बारह हज़ार सात सौ किलोमीटर, उनहत्तर हज़ार किलोमीटर, चौंसठ हज़ार किलोमीटर, ग्यारह हज़ार छः सौ किलोमीटर। तो पैंतालीस का ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी कि चौंसठ हज़ार किलोमीटर, ठीक है। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की कक्षा की आकृति कैसी है? वृत्ताकार है, अति परवलयाकार, दीर्घवृत्ताकार, परवल परवलयाकार। तो सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की कक्षा की आकृति कैसे है? तो पृथ्वी की आकृति देखिए बच्चों, वो भी पूर्ण रूप से गोलाकार नहीं है, उसे वृत्ताकार हम कहते हैं, अंडा आकार में है। तो उसकी आ, उसकी कक्षा की आकृति कैसे है? तो दीर्घ वृत्ताकार, ठीक है। पढ़े होंगे आप लोग Geography में, क्योंकि सर Geography की बहुत सारे थ्योरी क्लासेस आप लोगों का लिए हैं, अभी उनकी अवेलेबिलिटी नहीं होने पा रही है, नेटवर्क की कमी की वजह से आप लोग क्लास नहीं होल्ड कर पा रहे हैं, तो मैं आपका क्लास कंटिन्यू रख रही हूँ। तो बच्चों वैसे Geography मेरा है नहीं, सब्जेक्ट मेरा नहीं है, लेकिन सर ने कहा कि आप लोगों के लिए क्वेश्चन आंसर का सीरीज़ उन्होंने भेजा, तो मैं आपको क्वेश्चन मैं सोचूँ कि करा दूँ, क्योंकि सर अभी नहीं पढ़ा पाएंगे, कम से कम छः सात दिन लगेंगे हमें गांव से घर बनारस पहुंचने में, वहाँ आके आपकी क्लास उसी प्रकार से चला करेगी, सर का क्लासेस लगेगी, उसके बाद आपको मिलेंगी सर की क्लासेस। चलिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास उसके भूमध्यरेखीय व्यास से कितना कम होता है? याद रखिएगा ध्रुवीय व्यास भूमध्य रेखीय व्यास, तो ध्रुवीय व्यास मतलब क्या होता है और भूमध्य रेखीय व्यास मतलब क्या होता है, मुझे उम्मीद है कि आपको पता होगा। तो देखिए बताइए कितना ध्रुवीय व्यास जो है भूमध्य रेखीय व्यास से कितना कम होता है, तो तैंतालीस किलोमीटर कम होता है, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से मृदा अपरदन का मुख्य कारक है। तो मृदा अपरदन का कारण है पवन एवं जल, चट्टान, रेत या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए मृदा पर अपरदन का क्या कारण है, तेज पवन या बारिश होने लगेगा, यानी कि जल जल के कारण और हवा के कारण मृदा का अपरदन होता है। फोर्टी नाइन क्वेश्चन है, बर्फ़ की सर्वाधिक मात्रा पृथ्वी पर कहाँ पाई जाती है? कनाडा में, साइबेरिया में, अटलांटिका में, ग्रीनलैंड में। तो बर्फ़ की सर्वाधिक मात्रा कहाँ पाई जाती है? तो अटलांटिका में, ठीक है, अटलांटिका में बर्फ़ की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है। पचास नंबर क्वेश्चन है, महासागर पृथ्वी तल के लगभग खालिस्तान भाग को आच्छादित करता है। महासागर पृथ्वी के कितने भाग को आच्छादित करता है? फिफ्टी नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी कि सत्तर परसेंट पार्ट को महासागर आच्छादित करता है, मतलब घेरता है। पृथ्वी के सत्तर परसेंट भाग पर जल है, आपने सुना होगा। तो जल कैसे है? यानी कि महासागर है न, ये, ये पृथ्वी पर ज़्यादा, उसमें पानी ज़्यादा है, इसलिए पृथ्वी का सेवेंटी परसेंट पार्ट ढकता है जल से और महासागरों से, ठीक है। इक्यावन नंबर क्वेश्चन है, पृथ्वी की तुलना में चंद्रमा की संहति यानी कि मास कितना है? इक्यावन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन बी बिल्कुल राइट हो जाएगा, वन बाई एट्टी। पृथ्वी की तुलना में चंद्रमा की संहति कितनी है? One by eighty. बावन नंबर क्वेश्चन है, सौरमंडल में सर्वाधिक चमकीला ग्रह कौन है? सौरमंडल में सर्वाधिक चमकीला ग्रह कौन है? तो शुक्र है। एकदम एकदम बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन था ये। फिफ्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट की देशांतरीय स्थिति क्या है? हमारे भारत से माउंट एवरेस्ट की देशांतरीय स्थिति क्या है? तिरपन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन ए बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। चौवन नंबर क्वेश्चन है, सौरमंडल में सबसे गर्म ग्रह कौन है? सौरमंडल में सबसे गर्म ग्रह कौन है? चौवन का आंसर हो जाएगा बुध, ठीक है। ये सब जानते होंगे, बिल्कुल आसान क्वेश्चन माना जाता है, सहज क्वेश्चन है। ये सब आपको करवाया गया है, मुझे जहाँ तक कि पता है, ठीक है। सब आप लोगों का थ्योरी क्लास में बताया गया है। पचपन नंबर क्वेश्चन है, भारत का क्षेत्रफल पृथ्वी का स्थलीय क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? डेढ़ परसेंट, दो पॉइंट चार परसेंट, पाँच परसेंट, दस पॉइंट चार परसेंट। तो भारत का क्षेत्रफल पृथ्वी के क्षेत्रफल का दो पॉइंट चार परसेंट है। कुल पृथ्वी में जितना क्षेत्रफल है, भू भूमि की जितना क्षेत्रफल है, भूमि क्षेत्रफल है, उसका दो पॉइंट चार परसेंट पर इंडिया है। छप्पन नंबर क्वेश्चन है, सर्वाधिक चाय का उत्पादन करने वाला राज्य है केरल, आंध्रा आंध्रा, गुजरात या असम। तो फिफ्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन डी बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी कि असम में सर्वाधिक चाय का उत्पादन किया जाता है। फिफ्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, सूर्य के चारों ओर अरुण का परिक्रमा काल क्या है? अरुण या वरुण, यानी कि यूरेनस और नेपच्यून। तो अरुण किसको कहते हैं? तो यूरेनस को कहते हैं। अरुण और वरुण जो है पृथ्वी से, सॉरी सूर्य से काफ़ी दूर होते हैं, इसलिए इन्हें परिक्रमा करने में भी बहुत समय लगता है। तो एक बार सूर्य की परिक्रमा परिक्रमा प्रक्रिया करने में, परिक्रमा, परिक्रमण करने में, सॉरी थोड़ा कंफ्यूज हो रही थी मैं बोलने में, कितना समय लगता है अरुण को <clears throat> यानी कि यूरेनस को? तो आप बताएंगे आप। 57 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन हो जाएगा चौरासी वर्ष, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट होगा। 58 नंबर क्वेश्चन है, पृथ्वी तल पर वह काल्पनिक रेखा जो 180 मेरिडियन के लगभग समानांतर होती है कहलाती है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, मकर रेखा, भूमध्य रेखा या मेरिडियन रेखा, मुख्य मेरिडियन रेखा। तो इसका ऑप्शन ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। 59 नंबर क्वेश्चन है, मैकमोहन रेखा किन देशों के बीच में है? तो भारत एवं चाइना, भारत नेपाल, भारत पाकिस्तान, भारत म्यांमार। देखिए भारत और चाइना के बीच में क्या है? मैकमोहन रेखा है और रेड क्लिफ है भारत पाकिस्तान के बीच में। आज का लास्ट क्वेश्चन है, विश्व विष्णु प्रशांत मंडल डोरडन्स का तात्पर्य है विषुवत रेखा के निकट शांत एवं हल्की पवनों की पट्टी से प्रशांत महासागर में एक विशेष क्षेत्र का एक प्रकार का महासागरीय धारा या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो साठ क्वेश्चन है, आज का लास्ट क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा विषुवत प्रशांत मंडल का तात्पर्य है विषुवत रेखा के निकट शांत हल्की पवन की एक पट्टी से। ठीक है, इसका आज जो Geography का क्वेश्चन था सिक्सटी क्वेश्चन का मैं कंप्लीट करनी हूँ। नेक्स्ट सेशन आपका होगा Geography से, तो सिक्सटी इकसठ से नब्बे तक क्वेश्चन मैं कराऊंगी। एक दो पॉलिटी के आपके टेस्ट भी आपको मिलेंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही बच्चों। आज मैं दो दो आपका टेस्ट अपलोड कर दूंगी, एक जो कल चर्चित व्यक्तित्व का एक पार्ट था उसका एक और पार्ट और एक एक Geography का पार्ट। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, नमस्कार, जय हिंद, जय।